Hello friend, this is Alpana Singh and welcome to learn with Alpana. तो चलिए फ्रेंड देखिए, जैसे कि हम आप सभी लोगों को जो एनसीईआरटी की समरी कंप्लीट करवा रहे हैं, यानी कि जो सिक्स सेवन एट का जो कंबाइंड क्लास हम आप लोगों को करा रहे हैं, इसमें देखिए हम आप लोगों को एक चैप्टर करा चुके हैं, जिसमें हमने आपको बताया है चैप्टर वन जो था इतिहास को कैसे जाना जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए हमारा अध्याय दो है, ठीक है। अध्याय दो का नाम है आपका मानव का विकास प्रारंभिक समाज से नगर तक, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम आप सभी लोगों को पार्ट वन और पार्ट टू में कराएंगे, क्योंकि ये वाला जो चैप्टर है थोड़ा सा लॉन्ग है, ठीक है। तो लॉन्ग चैप्टर है तो ज़्यादा टाइम का हो जाएगा हमारा क्लास, ठीक है, इसलिए हम इसको दो पार्ट में करेंगे। और देखिए इससे जो आपकी एसएसटी है, ठीक है, हिस्ट्री का पोर्शन वो पूरा ही कम्प्लीटली कंप्लीट हो जाएगा। और देखिए आप सभी लोगों का सात जुलाई को ही सीटेट का एग्जाम है, ठीक है। उसके लिए आप सभी लोग फ्रेंड्स बेहतरीन क्वेश्चंस सॉल्व करिए। देखिए डेली के डेली हम आप लोगों को पोस्ट प्रोवाइड करा रहे हैं, ठीक है। इससे आप लोगों को क्या होता है कि क्वेश्चन जो है वो रिवीजन यानी कि हो जाता है, ठीक है, क्वेश्चंस का रिवीजन हो जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स देखिए, जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किया वे लोग कर लीजिए। चैनल है हमारा Learn with Alpana. तो सबसे पहले फ्रेंड्स इसमें हम लोग देखेंगे यानी कि जो मानव का विकास है प्रारंभिक समाज से लेकर के नगर तक, ठीक है, इसमें हम लोगों को क्या-क्या पढ़ना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए इसमें हम लोगों को पाषाण काल के बारे में पढ़ना है, ठीक है, पाषाण काल के बारे में पढ़ना है, आरंभिक मानव की जानकारी के बारे में पढ़ना है, फिर इसके बाद पाषाण काल यानी कि मानव सभ्यता का प्रारंभिक काल में पढ़ना है, ठीक है। इसमें आपका पूरा पाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल है, ठीक है। मध्य मध्य पाषाण काल जो है उसमें आपकी बसने की प्रक्रिया के बारे में पढ़ना है। नवपाषाण काल में आपका मेहरगढ़ के बारे में पढ़ना है, बुर्जहोम के बारे में पढ़ना है, दाओजली हेडिंग के बारे में पढ़ना है और चिरांद के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद हम लोगों को पाषाण औजारों का निर्माण करने का जो तरीका है, ठीक है, इसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का आ जाएगा ताम्र पाषाण काल के बारे में पढ़ना है। फिर इसके बाद देखिए आरंभिक नगर हड़प्पा के बारे में पढ़ना है, ठीक है। हड़प्पा के बारे में देखिए आप सभी लोग जानते होंगे, लेकिन हम यहाँ पर थोड़ा सा जो एनसीईआरटी बेस पर रिलेटेड है आपको, ठीक है, उसके बारे में डिटेल में अध्ययन कराएंगे। देखिए जो आरंभिक नगर हड़प्पा के बारे में, उसमें आपकी नगरीय विशेषता के बारे में पढ़ना है, सामाजिक स्थिति के बारे में पढ़ना है, आर्थिक स्थिति के बारे में पढ़ना है, कृषि के बारे में, पशुपालन, उद्योग, कला और शिल्प के बारे में पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद आपका हो जाएगा व्यापार, ठीक है। व्यापार में आपका व्यापारिक संबंध के बारे में पढ़ना है, मुहावरे तथा लिपि के बारे में पढ़ना है, धार्मिक जीवन के बारे में पढ़ना है और लास्ट में इसमें आपका सभ्यता का अंत यानी कि पतन कैसे हुआ इसके बारे में पढ़ना है, ठीक है। तो इन सभी पॉइंट्स के बारे में हम आप लोगों को पार्ट वन, पार्ट टू दो क्लास में कंप्लीट कराएंगे। आज हमारा पार्ट वन रहेगा, ठीक है। सबसे पहले और इसी में देखिए हम एक चीज़ और आपको बताना भूल गए हैं कि जो आप लोगों का चैप्टर टू यानी कि देखिए जो चैप्टर वन से जितने भी आपको एनसीईआरटी से रिलेटेड क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो हम आप लोगों को डिस्कस करा चुके हैं, ठीक है। आप लोग प्लेलिस्ट में जाकर के पढ़ लीजिएगा और बहुत सारे क्वेश्चंस भी हमने सॉल्व कराया है, ठीक है। यानी कि जब आप लोगों का पिछले ईयर जुलाई 2023 का एग्जाम हुआ था उसमें भी हम कुछ क्वेश्चंस डिस्कस कराए थे आप लोगों के, सीडीपी, हिंदी, मैथ ईवीएस यानी कि देखिए फ़र्स्ट पेपर के भी क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, सेकंड पेपर के भी क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, ठीक है। और आपका जो जनवरी 2024 का एग्ज़ाम हुआ था उस पर भी हम क्वेश्चन डिस्कस कराए थे। अब फिर से हम आप लोगों को यानी कि इस बार जो है, जो आप लोग का जुलाई 2024 का एग्ज़ाम है सी टेट का, इसमें हम आप लोगों को थ्योरेटिकल यानी कि जो भी थ्योरी वाली चीज़ें हैं इसको लेकर के चलेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग एनसीईआरटी को कंप्लीट करेंगे, क्योंकि हमारा जो एनसीईआरटी है आपका एसएसटी सिक्सटी नंबर का जो पोर्शन होता है, इसमें सबसे ज़्यादा यानी कि बच्चे जो होते हैं वो फेल हो जाते हैं, कम नंबर आता है, ठीक है। इसलिए मेरा ये उद्देश्य है कि सबसे पहले हम आप सभी लोगों को हिस्ट्री, पॉलिटिकल और जियोग्राफी को ही पढ़ाएँ, ओके। तो चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर पाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। पाषाण काल में देखिए फ्रेंड्स हम लोगों को पढ़ना है आरंभिक मानव की जानकारी, ठीक है। पाषाण काल के अंतर्गत हम लोगों को आरंभिक मानव की जानकारी के बारे में पढ़ना है। देखिए इसमें क्या है कि भारतीय उपमहाद्वीप में जो मानव बीस हजार साल पहले रहा करते थे उनके साक्ष्य नर्मदा नदी के तट पे यानी कि तट पर मिले थे, ठीक है। यानी कि देखिए जो भारतीय उपमहाद्वीप में जो मानव बीस हजार साल पहले रहा करते थे, ठीक है, उनके जो साक्ष्य हैं वो आपके कहाँ पर मिले हैं, ठीक है, तो वो आपका नर्मदा नदी के तट पर मिला है, ठीक है। आगे है कि आज हम उन्हें शिकारी खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं, यानी कि आज जो भी साक्ष्य हैं, ठीक है, उसे हम लोग खाद्य सॉरी शिकारी खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं, ठीक है। आगे है कि यह नाम उन्हें भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर दिया गया है। सामान्यतः उस समय के लोग भोजन के लिए जंगली जानवरों का शिकार करते थे, मछलियां और चिड़ियां पकड़ते थे, फल मूल दाने पौधे पत्तियां इकट्ठा किया करते थे, इसलिए आज हम उन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं, ठीक है। यानी कि जो उस समय के लोग होते थे वो भोजन के लिए जंगली जानवरों का शिकार करते थे, ठीक है, मछलियां और चिड़ियों को पकड़ते थे, फल मूल दाने पौधे पत्तियां इकट्ठा करते थे, इसलिए अब हम उन्हें क्या बोलते हैं, आखेटक खाद्य संग्रह के नाम से जानते हैं, ठीक है। आगे है कि आखेटक खाद्य समुदाय के लोग भोजन के लिए नए विकल्प, मवेशियों के लिए चारे हेतु नई जगह, बदलती जलवायु के कारण वह पानी की तलाश में एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते थे, ठीक है। चलिए आगे अब हम लोग पढ़ेंगे पाषाण काल मानव सभ्यता का प्रारंभिक काल, ठीक है। हमने देखिए ऊपर सबसे पहले आप लोगों को पॉइंट वाइज बता दिया था कि आज हम लोग क्या क्या पढ़ेंगे, इसके बाद हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग पढ़ेंगे कि पाषाण काल मानव सभ्यता का प्रारंभिक काल। देखिए इसमें क्या है कि मानव सभ्यता की दृष्टि से पाषाण काल को प्रारंभिक काल माना जाता है। भारत में पाषाण कालीन सभ्यता का साक्ष्य सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में एक विद्वान रॉबर्ट ब्रूसफुट ने पल्लवरम, ठीक है, यानी कि मद्रास से प्राप्त किया, ठीक है। आगे है कि रॉबर्ट ब्रूसफुट को भारतीय प्रागैतिहासिक काल का पिता कहा जाता है, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग नोट कर लीजिएगा कि जो रॉबर्ट ब्रूसफुट है इनको, यानी कि ये जो है आपके रॉबर्ट ब्रूसफुट, ठीक है, इनको भारतीय प्रागैतिहासिक काल का पिता कहा जाता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमने एक इमेज लिया है, ठीक है। इसमें देखिए कहा गया है कि पाषाण काल को तीन भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहला आपका पूरा पाषाण काल होता है, दूसरा आपका मध्य पाषाण काल, तीसरा आपका नौ पाषाण काल होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जो पूरा पाषाण काल है इसमें आपका निम्न पूरा पाषाण काल हो जाएगा, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल, ठीक है। और यहाँ पर आपका देखिए मध्य पाषाण काल है, यहाँ पर आपका नौ पाषाण काल है, ठीक है। इसमें देखिए आप लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कब से कब तक है, ये सब आप लोग यहाँ पर नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर क्लास को पढ़ाते रहेंगे और आगे डिटेल में आप सभी लोगों को बताते रहेंगे, ठीक है। सबसे पहले देखिए हम लोग पूरा पाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। देखिए पूरा पाषाण काल जो होता है फ्रेंड्स, ठीक है, इस काल को देखिए दो पूरा यानी कि दो पूरा यानी प्राचीन और पाषाण, ठीक है, यानी पत्थर से बना है। देखिए यह काल मानव इतिहास के 99% कहानी बताता है, ठीक है, यानी कि 99% जो कहानी होती है, ठीक है, मानव इतिहास की, वो आपका पूरा पाषाण काल बताता है, ठीक है। भारत में देखिए पूरा पाषाण युगीन सभ्यता का विकास आ, आपका प्लीस्टोसिन, ठीक है, प्लीस्टोसिन या ह्यूम हिम युग से हुआ है। आगे है कि मानव द्वारा प्रयोग किए जाने वाले पत्थर के औजारों के रूप, आकार और जलवायु में होने वाले परिवर्तन के आधार पर इसे निम्न तीन चरणों में विभक्त किया गया है, ठीक है। हमने अभी ऊपर बताया है निम्न पूरा पाषाण काल, ठीक है, आ, आपका मध्य पूरा पाषाण काल और लास्ट क्या था, उच्च पूरा पाषाण काल, ठीक है। देखिए निम्न पूरा पाषाण काल में क्या उपकरण थे, उस टाइम आपके कुल्हाड़ी थे, हस्त कुठार था और गड़ासा था, ठीक है। ये आपके निम्न पूरा पाषाण काल के उपकरण थे। प्रयुक्त पदार्थ कौन कौन से, कौन कौन से थे, तो उस टाइम आपके क्वार्टजाइट, ठीक है, एवं बिल्लौरी पत्थर था उस टाइम, ठीक है, यानी कि निम्न पूरा पाषाण काल के जो प्रयुक्त पदार्थ थे, ठीक है, वो आपका क्वार्टजाइट और आपका बिल्लौरी पत्थर थे। वहाँ की यानी कि निम्न पूरा पाषाण काल की संस्कृति क्या थी, तो वहाँ पर चापर चापिंग पेबुल संस्कृति थी, ठीक है, हैंड एक्स यानी कि हस्त कुठार संस्कृति थी उस टाइम, ठीक है, यानी कि निम्न पूरा पाषाण काल में, ठीक है। ये सब देखिए इससे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, हम आप लोगों को जो क्वेश्चंस सॉल्व कराएंगे पार्ट टू में, ठीक है, तो आपको डिटेल में बताएंगे। यहाँ पर देखिए एक नोट है, आप लोग ध्यान दीजिएगा कि देखिए जो चापर बड़े आकार वाला वह उपकरण होता है, ठीक है, जो आपका पेबुल से बनाया जाता था, ठीक है, और पत्थर के वो बड़े टुकड़े जो जापान सॉरी जो पानी के बहाव के कारण चिकने और सपाट होते थे, ठीक है, वो पेबुल कहलाते थे, ठीक है। देखिए चापर चॉपिंग पेबुल जो होता है वो संस्कृति जो पंजाब सोहन संस्कृति भी कहलाती है, यानी कि जो चापर चॉपिंग पेबुल संस्कृति है इसी को पंजाब सोहन संस्कृति भी कहा जाता है, ठीक है।
अब इसका देखिए जो निम्न आ, क्या था आपका निम्न पूरा पाषाण काल, ठीक है, इसका मुख्य स्थल क्या क्या था, ठीक है, यानी कि निम्न पूरा पाषाण काल के जो मुख्य स्थल थे वो आपका चित्तौड़ था, यानी कि जो आपके राजस्थान में है, ठीक है। सोन नदी या फिर सोन घाटी थी, पाकिस्तानी पंजाब, ठीक है, ये आपकी सोन नदी जो सोन सोन नदी या फिर सोन घाटी ये आपके पाकिस्तानी पंजाब में है, ठीक है। बेलन घाटी ये आपके मिर्जापुर उत्तर प्रदेश में है और आपका सिंगरौली घाटी ये आपके छोटा नागपुर में है, ठीक है। ये आपके निम्न पूरा पाषाण काल का मुख्य स्थल है, ठीक है। और देखिए इस समय के जो मनुष्य हैं वो निग्रेटो जाति के थे, ठीक है, यानी कि निग्रेटो जाति के होते थे जो निम्न पूरा पाषाण काल के मनुष्य होते थे, ठीक है। <clears throat> Sorry, अगला है हमारा देखिए मध्य पूरा पाषाण काल, ठीक है। देखिए जो मध्य पूरा पाषाण काल का उपकरण था फ्रेंड्स, ये आपका बेधक था, खुरचनी था, रंदे व फलक थे और आपका जो प्रयुक्त पदार्थ था वो आपका क्वार्टजाइट और चर्ट था, ठीक है, क्वार्टजाइट और चर्ट था। और आपका जो संस्कृति थी मध्य पूरा पाषाण काल की, वो आपकी खुरचनी बेधक संस्कृति थी, ठीक है। इसमें देखिए कुछ नोट दिया गया है मध्य पूरा पाषाण काल में कि जो फलकों की अधिकता के कारण इस काल को खुरचनी बेधक संस्कृति के नाम से जाना जाता है, यानी कि जो फलक होते थे, ठीक है, इसी की अधिकता के कारण इस काल को यानी कि मध्य पूरा पाषाण काल को खुरचनी बेधक संस्कृति के नाम से जाना जाता था, ठीक है। और देखिए आपका यहाँ पर जो मध्य पूरा पाषाण काल है इसके मुख्य स्थल कौन कौन से है, ठीक है। तो इसके जो मुख्य स्थल है फ्रेंड्स वो आपका डिडवाना है, यानी कि राजस्थान में, नेवासा जो आपके महाराष्ट्र में है, ठीक है, भीमबेटका आपका नर्मदा घाटी में है, ठीक है, और तुंगभद्रा घाटी, ठीक है। देखिए यह आपका निएंडरथल, ठीक है, निएंडरथल मानव का युग था, यानी कि जो मध्य पूरा पाषाण काल था ये आपका निएंडरथल मानव का युग था ये, ठीक है। इसके मुख्य स्थल के बारे में आप लोग समझ गए होंगे, डिडवाना था, नेवासा था, भीमबेटका और तुंगभद्रा घाटी थी, ठीक है। ये सब आपके मध्य पूरा पाषाण काल के मुख्य स्थल थे, ठीक है। आइए फ्रेंड्स आप सभी लोग नोट्स बनाते चल रहे होंगे, ठीक है। जो भी दिक्कत हो आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। हम कोशिश करेंगे आप सभी लोगों के क्वेश्चंस का आंसर जरूर दें, ओके। अगला है आपका उच्च पूरा पाषाण काल। देखिए जो उच्च पूरा पाषाण काल है इसमें जो उपकरण थे वो आपके तच्छड़ी था, फलक था, शल्को और फलको यानी कि ब्लेड पर बने औजार थे, ठीक है। ये आपके उच्च पूरा पाषाण काल के उपकरण थे। देखिए जो अस्थि उपकरण थे ये आपके अलंकृत छड़े थे, मत्स्य भाला इत्यादि, ठीक है। ये सब आपके अस्थि उपकरण थे उच्च पूरा पाषाण काल के। अगला है आपका प्रयुक्त पदार्थ, यानी कि उच्च पूरा पाषाण काल के क्या पदार्थ थे, तो ये आपकी फलक एवं तच्छड़ी थे, ठीक है। और मुख्य स्थल क्या क्या था उच्च पूरा पाषाण काल का, ये आपका कुरनूल था जो, जो कि आपका आंध्र प्रदेश में, सॉरी आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। ये देखिए हड्डी के उपकरण व राख के अवशेष, ठीक है, यहाँ से मिले थे, यानी कि कुरनूल से, ठीक है। दूसरा है आगे देखिए इसमें भीमबेटका, ये आपके मध्य प्रदेश में है, ठीक है। गुफा चित्रकारी के अवशेष प्राप्त हुए थे, यानी कि भीमबेटका से आपको क्या प्राप्त हुआ था, तो जो गुफा के चित्रकारी के अवशेष प्राप्त हुए हैं वो आपके भीमबेटका से प्राप्त हुआ है। और जो ये भीमबेटका है फ्रेंड्स ये आपके मध्य प्रदेश में स्थित है, ओके। देखिए कुछ आपके नोट्स दिए गए हैं नीचे, यानी कि नोट है कुछ, ठीक है, इंपॉर्टेंट है।
देखिए यहाँ पर नोट में लिखा गया है कि जो यूनेस्को है इसने 2004 में जो भीमबेटका को जो विश्व धरोहर यानी कि वर्ल्ड हेरिटेज है, ठीक है, इसको घोषित किया जाए। यानी कि यूनेस्को जो है वो भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में आपके स्थित है, 2004 में इसको विश्व धरोहर में शामिल किया गया था, ठीक है, यूनेस्को ने शामिल किया था कब, 2004 में, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आगे देखिए जो आधुनिक स्वरूप वाले होमोसेपियंस मानव का उदय हुआ था वो इसी काल में हुआ था, यानी कि उच्च पूरा पाषाण काल में जो आधुनिक स्वरूप वाले होमोसेपियंस मानव हैं, ठीक है, इनका उदय इसी काल में हुआ था, ठीक है। आगे हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड्स मध्य पाषाण काल, ठीक है। देखिए मध्य पाषाण काल में क्या है कि देखिए जो जिस काल में, ठीक है, जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे मेसोलिथ, ठीक है, यानी कि मध्य पाषाण युग कहते हैं, ठीक है। इस काल का समय लगभग 12,000 ईसा पूर्व से लेकर 10,000 ईसा पूर्व तक माना जाता है। यानी कि जो मध्य पाषाण काल है वो आपका 12,000 ईसा पूर्व से लेकर के 10,000 ईसा पूर्व तक माना जाता है, ठीक है। और देखिए इस काल के औजार आमतौर पर बहुत छोटे होते थे जिन्हें माइक्रोलिथ यानी कि लघु पाषाण काल कहा जाता था, ठीक है। प्रायः इन औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगे हंसियां और आरी जैसे औजार भी मिलते थे, ठीक है। यानी कि मध्य पाषाण काल में औजारों में जो हड्डी होते थे, ठीक है, हड्डियों या फिर लकड़ियों के मुट्ठे लगे हंसिया और आरी जैसे औजार उस टाइम मिलते थे मध्य पाषाण काल में, ठीक है। आगे देखिए इसमें है कि भारत में इस काल के उपकरणों की खोज का जो श्रेय है वो आपका कार्लोइल, ठीक है, कार्लोइल महोदय को जाता है। यानी कि जो आपके औजारों में हड्डियों या फिर लकड़ियों के मुट्ठे लगी हंसिया और जो भी आपके आरी जैसे औजार मिलते थे, ठीक है, इसकी खोज का जो श्रेय श्रेय जाता था वो आपका कार्लोइल महोदय को जाता है, ठीक है। आगे है कि अब मानव, देखिए ये सब मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ठीक है, ये आपके मध्य मध्य पाषाण काल के, ठीक है। इसमें आगे है कि अब मानव आखेटक एवं खाद्य संग्राहक के साथ साथ पशुपालक भी हो गया था। पशुपालन के प्रमाण आदमगढ़ यानी कि मध्य प्रदेश व बागौर यानी कि राजस्थान से प्राप्त होते थे, ठीक है, होते हैं। देखिए जो भी मानव आखेटक एवं खाद्य संग्राहक के साथ साथ जो आपके पशुपालक भी हो गया था, ठीक है, तो ये जो पशुपालक का प्रमाण है ये आपके अहमदाबाद यानी सॉरी आदमगढ़ जो कि आपके मध्य प्रदेश में और बागौर जो कि राजस्थान है यहाँ से प्राप्त हुआ है, यानी कि पशुपालन का जो प्रमाण है, ठीक है, मध्य प्रदेश और राजस्थान से प्राप्त हुआ है। अगला पॉइंट है कि पशुपालन की प्रक्रिया के तहत सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया गया वह कुत्ता था। यानी कि जो पशुपालक की प्रक्रिया के तहत सबसे पहले जिस जंगली जानवर को पालतू बनाया गया था वो क्या था, कुत्ता था, ठीक है। धीरे धीरे देखिए उसके बाद आपका भेड़ हो गया, बकरी हो गया, गाय, सुअर जैसे जानवरों को मानव अपने घरों के नज़दीक आने को उत्साहित करने लगे, ठीक है। यानी कि सबसे पहले जंगली जानवर जिसको पालतू बनाया गया था वो आपका कुत्ता था, उसके बाद भेड़, बकरी, गाय, सुअर जैसे जानवरों को मानव अपने घर के नज़दीक आने के लिए उत्साहित करने लगे थे, ठीक है। आगे देखिए हमारा क्या पॉइंट था, बसने की प्रक्रिया, ठीक है।
बसने की प्रक्रिया में देखिए क्या होता है कि जो लोगों द्वारा पौधे उगाने और जानवरों की देखभाल करने को बस, बसने की प्रक्रिया का नाम दिया गया है, ठीक है। देखिए जो बसने की प्रक्रिया है फ्रेंड्स, ये पूरी दुनिया में, ठीक है, यानी कि पूरी दुनिया में धीरे धीरे चलती रही। यह करीब बारह हजार साल पहले शुरू हुई थी, ठीक है, यानी कि जो बसने की प्रक्रिया है ये सब आपकी बारह हजार साल पहले ही शुरू हो गई थी, ठीक है। आगे है कि वास्तव में आज हम जो भोजन करते हैं वह इसी बसने की प्रक्रिया से ही है, ठीक है। देखिए विंध्य क्षेत्र और जो आपका भीमबेटका यानी कि मध्य प्रदेश में है, ठीक है, तथा दक्षिण उत्तर प्रदेश से प्रागैतिहासिक शैल चित्रों की जानकारी मिली है, ठीक है। शैल चित्र गुफाओं की दीवार पर मिले हैं। इनमें जंगली जानवरों, मानवीय आकृतियों, ज्यामिति तथा अन्य मानवीय क्रियाओं का सजीव चित्रण किया गया है। मध्य पाषाण काल के लोगों ने गहरे लाल, हरे, उजले तथा पीले रंगों का सॉरी पीले रंगों के प्रयोग को सीख लिया था, ठीक है। यानी कि जो मध्य पाषाण काल के लोग थे ये आपके गहरे लाल, हरे, उजले तथा पीले रंग के प्रयोगों को सीख लिया था, ठीक है। आगे देखिए नोट है कुछ आप लोगों के लिए, नोट करिएगा इसको, ये सब आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं जितने भी आपके नोट दिए गए होते हैं, ठीक है। देखिए आग का खोज, ठीक है, इसमें देखिए है कि आधुनिक आंध्र प्रदेश स्थित कुरनूल गुफा में राख के अवशेष मिले हैं। इसका मतलब यह है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। आग का इस्तेमाल इस प्रकार से किया गया होगा जैसे कि प्रकाश के लिए मांस पका, प्रकाश के लिए मांस पकाने के लिए, खतरनाक जानवरों को दूर भगाने के लिए इत्यादि, ठीक है। हालांकि देखिए मानव को आग की जानकारी निम्न पूरा पाषाण काल में हुई, परंतु आग का उपयोग नौ पाषाण काल में शुरू हुआ था, यानी कि जो आग का उपयोग था वो आपके नौ पाषाण काल में ही शुरू हुआ था, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे नौ पाषाण काल, ठीक है। यहाँ पर हमने देखिए पूरा पाषाण काल पढ़ लिया, मध्य पाषाण काल पढ़ लिया, अब हम लोग लास्ट में पढ़ेंगे पूरा सॉरी नौ पाषाण काल, ठीक है। देखिए नौ पाषाण काल में क्या है कि जो नौ पाषाण काल है फ्रेंड्स, इस यानी कि इस युग की शुरुआत लगभग दस हजार वर्ष पहले से होती है। इस, इस युग का मानव विकासशील था जिसने कृषि कार्य तथा स्थायी जीवन व्यतीत करना आरंभ कर दिया था, ठीक है। नवपाषाण युग को क्रांति का युग भी कहा जाता है। भारत में नवपाषाण काल की खोज सर्वप्रथम 1860 ईस्वी में टॉन्स नदी के किनारे लेनसुवियर, ठीक है, सॉरी लेनसूरियर ने की थी। यानी कि देखिए इसको ध्यान दीजिएगा, यानी कि जो भारत में नवपाषाण काल की खोज जो हुई थी वो आपका सबसे पहले उन 1860 ईस्वी में टॉन्स नदी घाटी से लेनसूरियर, ठीक है, लेनसूरियर ने किया था। इसमें देखिए मुख्य औजार आपके थे पॉलिश किए हुए पत्थर थे, ठीक है, यानी कि पॉलिश किए हुए पत्थर के छोटे व नुकीले औजार थे, पत्थर की कुल्हाड़ी थी, हड्डी के औजार थे। इस युग के औजार पॉलिशदार होते थे, नुकीले एवं धारदार तथा जस्पर चर्ट सॉरी ठीक है, चर्ट एवं फ्लिंट धातु से निर्मित होते थे, ओके।
अब यहाँ पर देखिए जो नवपाषाण काल के मुख्य आविष्कार थे, ठीक है, अग्नि का उपयोग, ठीक है, पहिए का उपयोग, कपड़ा बुनाई, भोजन पकाना, स्थायी जीवन, कृषि, नाव का निर्माण इत्यादि ग्रामीण संकल्पना का विकास नवपाषाण काल से शुरू होता है। तो ये सब देखिए आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है नवपाषाण काल के मुख्य आविष्कार, यानी कि नवपाषाण काल में क्या क्या आविष्कार हुआ था, ठीक है। अब आगे देखिए हम लोग यहाँ पर मेहरगढ़ के बारे में बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए जो मेहरगढ़ है फ्रेंड्स, ठीक है, ये आपका जो मेहरगढ़ है ये पूरा स्थल ईरान ईरान जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण रास्ते यानी कि बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है, ठीक है। नवपाषाण युगीन प्राचीनतम बस्ती व पहली बार कृषि के साक्ष्य मेहरगढ़ यानी कि बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान से प्राप्त हुए हैं, जो लगभग आठ हजार साल पहले के हैं, ठीक है। यानी कि जो मेहरगढ़ के सॉरी, ठीक है, जो नौ पाषाण नौ पाषाण युगीन प्राचीनतम बस्ती वो पहली बार कृषि के साक्ष्य जो है वो आपके मेहरगढ़ यानी कि बलूचिस्तान प्रांत पाकिस्तान से ही प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और जो आ, ये लगभग आपके आठ हजार साल पहले के हैं, ठीक है, यानी कि जो भी आपके कृषि के साक्ष्य मिले हैं ये सब आपके आठ हजार साल पुराने हैं, ठीक है। अगला आपका पॉइंट है कि मेहरगढ़ वह स्थान है जहाँ के स्त्री पुरुष ने इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूं उगाना और और भेड़ बकरी पालना सीखा, ठीक है। यहाँ खुदाई में पुरातत्वविदों को विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियों मिली थी, ठीक है। यानी कि जो मेहरगढ़ है फ्रेंड्स, यहाँ पर जो स्त्री पुरुष थे, ठीक है, इन्होंने इस इलाके में सबसे पहले जौ, गेहूं उगाना और भेड़ बकरी को पालना सीखा था। और यहाँ के खुदाई में पुरातत्वविदों को विभिन्न प्रकार के जानवरों की हड्डियाँ मिली थी मेहरगढ़ में, ठीक है, जो आपके बलूचिस्तान यानी कि प्रांत पाकिस्तान में है आपका मेहरगढ़, ठीक है। अगला पॉइंट है, वन मिनट, अगला पॉइंट है देखिए कि मेहरगढ़ से चौकोर, ठीक है, मेहरगढ़ से चौकोर व आयताकार घरों के अवशेष मिले, यानी कि मेहरगढ़ में चौकोर और आयता घर होते थे, ठीक है, इसके अवशेष भी आपके मेहरगढ़ से ही मिले हैं। प्रत्येक घर में चार या उससे ज़्यादा कमरे हैं, जिनमें से कुछ संभवतः भंडारण के काम में यानी कि काम आते होंगे, ठीक है। ये सब आपका मेहरगढ़ के बारे में है। और इसके अलावा एक पॉइंट और है कि इसके अलावा मेहरगढ़ एक ऐसी यानी कि मेहरगढ़ से एक ऐसी कब्रें मिली हैं जहां कब्रों में मृतकों के साथ कुछ सामान भी रखे जाते थे, ठीक है। यानी कि एक कब्र में एक मृतक के साथ एक बकरी भी दफनाया गया था, संभवतः इसे परलोक में मृतक के खाने के लिए रखा गया होगा, यानी कि जब व्यक्ति मर जाता होगा वो पर, परलोक यानी कि चला जाता होगा तो उसको खाने के लिए एक बकरी भी दिया जाता है साथ में, ठीक है। तो इसलिए ये ऐसा अपना अनुमान लगाया गया था वहाँ के एक मेहरगढ़ में ऐसा यानी कि कई कब्रें मिली थी, इसलिए ऐसा कहा जा सकता है, ठीक है।
अगला हम लोग पढ़ेंगे बुर्ज होम के बारे में, ठीक है। देखिए ये क्या होता है, यानी कि देखिए जो बुर्ज होम है फ्रेंड्स, ये आपके वर्तमान कश्मीर के लोग यानी कि जो गड्ढे के नीचे घर बनाते थे, ठीक है, जिन्हें गर्तावास कहा जाता था। बुर्ज होम को ही गर्तावास भी कहा जाता था, यानी कि जो लोग गड्ढे के नीचे घर बना करके रहते थे, ठीक है। अगला पॉइंट है इसी में कि पुरातत्वविदों को झोपड़ियों के अंदर और बाहर दोनों ही स्थानों पर आग जलाने की जगह मिली। ऐसा लगता है कि लोग मौसम के अनुसार घर के अंदर या बाहर खाना पकाते होंगे, ठीक है। एक नोट है आपका पूरा स्थल के बारे में कि पूरा स्थल उस स्थान को कहा जाता है जहां पर औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं, ठीक है। ये आपके पूरा स्थल है, ठीक है, यानी कि पूरा स्थल उस स्थान को कहा जाता है जहां पर औजार, बर्तन और इमारतों जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा दाओजली हेडिंग, ठीक है। दाओजली हेडिंग के बारे में थोड़ा सा जानकारी ले लेंगे। ये क्या होता है दाओजली हेडिंग, ठीक है। जो देखिए जो दाओजली हेडिंग है ये आपका पूरा स्थल है, ठीक है, जो कि चीन और म्यांमार की ओर जाने वाले रास्ते में ब्रह्मपुत्र की घाटी की एक पहाड़ी पर है, ठीक है। यहाँ से खरल और मुसल जैसे, यानी कि जो खल और मुसर जैसे पदार्थ हैं, ठीक है, इसके उपकरण मिले हैं और इससे पता चलता है कि यहाँ लोग भोजन के लिए अनाज उगाते थे। साथ ही यहाँ से जेडाइट पत्थर भी मिला है, ठीक है। संभवतः यह पत्थर चीन से आया होगा। इसके अतिरिक्त इस पूरा स्थल से काष्ठ सॉरी काष्ठास्म यानी कि अति प्राचीन लकड़ी जो सख्त होकर पत्थर बन गई, ठीक है, के औजार और बर्तन भी मिले हैं, यानी कि दाओजली हेडिंग से इस प्रकार के औजार और बर्तन मिले हैं, ठीक है, यानी कि अति प्राचीन लकड़ी जो कि सख्त होकर के पत्थर बन गई थी, ओके। अगला पॉइंट है आपका चिरांद। देखिए चिरांद क्या होता है। देखिए ये जो आपका चिरांद है फ्रेंड्स, ये आपके बिहार प्रांत का चिरांद नामक एक पूरा स्थल, ठीक है, जो कि नवपाषाण कालीन एक मात्र ऐसा पूरा स्थल है जहां से हड्डी के उपकरण पाए गए हैं, ठीक है, जो मुख्य रूप से हिरण के सींगों के हैं, ठीक है, यानी कि हीरो के सींग सॉरी हिरण के सींगों के बनाए जाते थे, जो इस प्रकार के आ, कुछ आपके आ, क्या होते थे, उपकरण पाए जाते थे, ठीक है। ये आपके बिहार प्रांत में चिरांद पड़ता है, ठीक है। अगला पॉइंट है इसी में चिरांद में कि इलाहाबाद के कोल्डिहवा से 6000 ईसा पूर्व के चावल के साक्ष्य मिले थे, यानी कि इलाहाबाद के कोल्डिहवा से 6000 ईसा पूर्व चावल के साक्ष्य प्राप्त हुए थे, ठीक है। अगला पॉइंट है कि कुंभकारी के प्रमाण सर्वप्रथम नवपाषाण युग से मिलते हैं, जो इस युग में मिले काला धूसर धूसर तथा मंदवड़े यानी कि मृदभांड से सिद्ध होता है कि बुर्ज होम के निवासी मृदभांडों का उपयोग करते थे, ठीक है।
चलिए अगले पॉइंट की ओर चलेंगे और देखेंगे। यहाँ पर देखिए कुछ नोट आपको दिए गए हैं, ठीक है, इसको ध्यान दीजिएगा। अन्यत्र या फिर नौ पाषाण स्थल, देखिए जो नौ पाषाण युग है फ्रेंड्स, इसके सबसे प्रसिद्ध पूरा स्थल चाताल यानी कि युग तुर्की में दूर दराज से कई चीज़ें लाई जाती थी, जैसे सीरिया से लाया गया यानी कि चकमक पत्थर तथा लाल सागर की कौड़ियाँ एवं भूमध्य सागर की सीपियाँ, ठीक है, ये आपके अन्यत्र या फिर नौ पाषाण काल के स्थल जो प्रसिद्ध पूरा स्थल थे, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा जानकारी है, इसको देख लीजिएगा। आगे हम लोग पढ़ेंगे पाषाण औजार का निर्माण करने का तरीका, यानी कि जो पाषाण जो औजार है इसको निर्माण करने के क्या-क्या तरीके हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर है कि जो पाषाण औजार है इसको निर्माण करने के दो तरीके होते थे। पहला आपका होता था पत्थर से पत्थर को काटना, दूसरा है आपका दबाव शल्क तकनीक, ठीक है। यानी कि देखिए सबसे पहले जो पाषाण औजार का निर्माण करने का जो पहला तरीका है यानी कि पत्थर से पत्थर को काटना, यानी कि देखिए जिस पत्थर से कोई औजार बनाना होता था, ठीक है, उसे एक हाथ में लेकर और दूसरे हाथ से एक पत्थर का हथौड़ा जैसे इस्तेमाल करते हुए आघात करके तब तक शल्क निकाल यानी कि निकाल जाते जब तक कि वांछित आकार वाला उपकरण न बन जाए, ठीक है। और दूसरा आपका होता है शल्क सॉरी दबाव शल्क तकनीक। देखिए इस तकनीक में ये होता है कि जो क्रोड होता है, ठीक है, इसको एक स्थिर सतह पर टिकाया जाता है और इस क्रोड पर हड्डी या पत्थर रखकर उस पर हथौड़ा नुमा पत्थर से शल्क निकाले जाते हैं, जिससे वांछित उपकरण बनाए जाते हैं, ठीक है। आगे आपका नोट है, नोट में देखिए लिखा गया है कि उद्योग स्थल उन स्थलों को कहते हैं जहां लोग पत्थरों से औजार बनाते थे। कभी-कभी लोग इन स्थलों पर कुछ ज़्यादा समय तक रहा करते थे। ऐसे स्थलों को आवासीय उद्योग स्थल कहते हैं। यानी कि देखिए जो उद्योग स्थल होते हैं, ठीक है, ये उन स्थलों को कहा जाता है जहां पर लोग पत्थर से औजार बनाते थे। कभी-कभी लोग इन स्थलों पर कुछ ज़्यादा समय तक रहा भी करते थे, ठीक है। ऐसे स्थलों को आवासीय उद्योग स्थल भी कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए एक पॉइंट है कि महाराष्ट्र के पटने, ठीक है, महाराष्ट्र के पटने पूरा स्थल से शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं। इनमें छिलकों का चित्रांकन किया गया है। इन अंडों मनके, ठीक है, मनके भी बनाए जाते हैं, यानी कि जो महाराष्ट्र के पटने हैं, ठीक है, पटने पूरा स्थल महाराष्ट्र के, ठीक है, यहाँ से ही आपके शुतुरमुर्ग के अंडों के अवशेष मिले हैं और इनमें से जो छिलके होते हैं, ठीक है, यानी कि जो छिलके होते हैं इनका चित्रांकन किया गया और इन्हीं अंडों से मनके भी बनाए जाते थे, ठीक है। अगला पॉइंट है हमारा ताम्रपाषाण काल। देखिए जो ताम्रपाषाण काल है इसमें आपके पॉइंट वाइज दिए गए हैं कि जो मानव जीवन में सर्वप्रथम जिस धातु का प्रयोग किया गया, ठीक है, वो आपका तांबा था, ठीक है। ये लगभग आपके पाँच हजार ईसा पूर्व पहले इसका उपयोग किया गया था, ठीक है, यानी कि ताम्रपाषाण काल युग में, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि औजार या फिर उपकरण, यानी कि ताम्रपाषाण काल में क्या-क्या औजार क्या उपकरण थे, ठीक है। तो इसमें आपके फलक थे, फलकिया यानी कि मुख्य औजार, ठीक है, हल व फावड़ा नहीं मिलता था, ठीक है। लोक संतियों लोक संतियों के सहारे केवल झूम कृषि ही कर पाते थे, ठीक है, ताम्रपाषाण काल में। मुख्य स्थल यहाँ पर आपका पश्चिम बंगाल, राजस्थान और बिहार, ठीक है, ये सब थे। संस्कृतियाँ आपकी आहड़ संस्कृति, कायस्थ संस्कृति, मालवा संस्कृति थी, ठीक है। देखिए आहड़ का पुराना नाम क्या था? ताम्रवती, यानी कि तांबे वाली जगह, यानी कि जो आहड़ है, ठीक है, इसका पुराना नाम ताम्रवती थी, यानी कि तांबे वाली जगह थी। यहाँ पर काले आ, काले लाल रंग के मृद भांटों का प्रयोग किया जाता था, ठीक है। आगे अब हम लोग बात करेंगे फ्रेंड्स, देखिए महत्वपूर्ण पूरा स्थल एवं प्राप्त अवशेष, ठीक है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे तभी समझ में आएगा। यानी कि सबसे पहले देखिए कुछ महत्वपूर्ण पूरा स्थल है, ठीक है, और जो उनसे प्राप्त अवशेष हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पर कुरनूल गुफाएं हैं आंध्र प्रदेश में, ठीक है। यहाँ पर जो प्राप्त अवशेष मिले थे वो आपके राख के अवशेष मिले थे। दूसरा है हुंसगी यानी कि कर्नाटक में, यहाँ पर आवासीय उद्योग स्थल चूना पत्थरों के औजार मिले थे, ठीक है। तीसरा आगे है आपका भीमबेटका जो कि मध्य प्रदेश में, यहाँ पर आवासीय यानी कि प्राकृतिक गुफाएं या फिर शैलाश्रय जिसे हम लोग कहते हैं, ठीक है, ये सब अवशेष प्राप्त हुए थे। देखिए ये सब आपके पूरा पाषाणिक पूरा स्थल थे, ठीक है, पूरा पाषाणिक पूरा स्थल। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे महापाषाणिक पूरा स्थल। सबसे पहले आपका देखिए नहर सराय एवं महागढ़ जो आपका इलाहाबाद है, यहाँ पर देखिए स्तंभ गर्त के गर्त के प्रमाण प्राप्त हुए हैं। इसमें आपका दूसरा है विंध्य क्षेत्र के भीमबेटका यानी कि जो मध्य प्रदेश में है, ठीक है, इसमें आपके प्रागैतिहासिक शैल चित्र प्राप्त हुए हैं, ठीक है, यानी कि महापाषाणिक पूरा स्थल में, ठीक है। आगे हम लोग पढ़ेंगे नौ पाषाणिक पुरा स्थल, ठीक है। देखिए नौ पाषाणिक पुरा स्थल में सबसे पहले आप लोगों का है पयमपल्ली, ठीक है, पयमपल्ली जो कि आपका तमिलनाडु में है। यहाँ पर आपके सुअर एवं ज्वार बाजरा काला चना के अवशेष प्राप्त हुए हैं। कोल्डिहवा उत्तर प्रदेश में चावल जानवरों की हड्डी के टुकड़े के अवशेष प्राप्त हुए हैं। महागढ़ उत्तर प्रदेश में चावल मवेशी यानी कि मिट्टी पर खुर के निशान, ये सब आपके महागढ़ यानी कि उत्तर प्रदेश से प्राप्त हुए हैं। अगला है आपका दाओजली हेडिंग यानी कि जो मेघालय है, ठीक है, यहाँ से आपका खरल व मुसर यानी कि जेटाइट पत्थर व काष्ठाश्म इस सब यानी कि इन सभी के अवशेष प्राप्त हुए हैं। अगला है आपका चिरांद जो कि आपके आधुनिक बिहार में है, ठीक है, यहाँ से आपके आप लोगों को हरा चना हिरण के सींग से बने उपकरण के अवशेष मिले हैं। अगला है आपका बुर्ज होम व गुफक्राल यानी कि जो कि आपके कश्मीर में है, ठीक है, यहाँ से देखिए गर्तावास यानी कि गड्ढे के नीचे घर व मृदभांड के अवशेष पाए गए हैं, ठीक है। अगला है आपका महापाषाणिक पुरा स्थल। देखिए महापाषाणिक पुरा स्थल में सबसे पहले आपका ब्रह्मगिरी यानी कि कर्नाटक से आपका सोने के मनके एवं शंख के कलश सावधान का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। दूसरा है आपका इसमें आदिचनल्लूर, यानी कि जो कि आपके दक्षिण भारत में है। यहाँ से आपके जानवरों की हड्डियों पर काटने के निशान, मटन व तिल के बीज के अवशेष प्राप्त हुए हैं। और देखिए यहाँ पर लास्ट में आपका आरंभिक गांव है, यानी कि इनाम गांव। यहाँ से आपके महापाषाण कब्र यानी कि सिर उत्तर की ओर रहता है, ये आपके यानी कि इसके साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। तो I hope friends आप सभी लोगों को महत्वपूर्ण पुरा स्थल और प्राप्त अवशेषों के बारे में जानकारी मिल गई होगी, ठीक है। आगे देखिए है आपका आरंभिक नगर हड़प्पा, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे आरंभिक नगर हड़प्पा के बारे में। सबसे पहले खोज, तो देखिए जो आधुनिक पाकिस्तान में आज लगभग 150 साल पहले, ठीक है, पंजाब प्रांत में जब पहली बार रेलवे लाइन बिछाई जा रही थी तब इस काम में जुटे इंजीनियरों को हड़प्पा पुरा स्थल मिला था, ठीक है। इसके बाद देखिए 1921 में पुरातत्वविदों ने इस स्थल को ढूंढा और बताया कि यह खंडहर उपमहाद्वीपों के सबसे पुराने शहरों में से एक है। चूँकि इस नगर की खोज सबसे पहले हुई, इसलिए बाद में मिलने वाले सभी पुरास्थलों में जो इमारतें और चीज़ें मिली हैं उन सभी को हड़प्पा सभ्यता की इमारतें कहा गया, ठीक है। और इन शहरों का निर्माण यानी कि सैंतालीस सौ साल पहले हुआ था, ठीक है। यानी कि इन शहरों का जो निर्माण था वो आपके चार हज़ार सात सौ साल पहले हुआ था। आगे आपका देखिए कि जो हड़प्पा सभ्यता है फ्रेंड्स, तो वो आपका कांस्य युगीन सभ्यता है, ठीक है, जिसे आद्य इतिहास के अंतर्गत माना जाता है, ठीक है। यानी कि जो हड़प्पा सभ्यता है वो आपका एक कांस्य युगीन सभ्यता है जिसे आद्य इतिहास के अंतर्गत माना जाता है। आगे है कि जॉन मार्शल ने सर्वप्रथम इसे सिंधु सभ्यता का नाम दिया, ठीक है, और यह सभ्यता दजला, फरात और नील घाटी सभ्यताओं की समकालीन है। इसके देखिए काल का निर्धारण, यानी कि हड़प्पा सभ्यता के काल का निर्धारण। देखिए जो रेडियो कार्बन 14 है, यानी कि सी फोर्टीन जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा हड़प्पा सभ्यता की तिथि 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व मानी, यानी कि माना गया, जो कि सर्वाधिक मान्य है, ठीक है। यानी कि जो आपकी हड़प्पा सभ्यता की तिथि है वो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है, 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व ही माना गया है, ठीक है। और जो हड़प्पा सभ्यता का जो विस्तार है फ्रेंड्स, ये देखिए कहाँ तक है, तो जो हड़प्पा सभ्यता का विस्तार है देखिए अब तक इस सभ्यता के अवशेष पाकिस्तान और भारत में पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, राजस्थान, हरियाणा, पश्चिम उत्तर प्रदेश यानी कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पश्चिमी महाराष्ट्र के भागों में पाए जा चुके हैं, ठीक है। आगे है कि सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल सुतका डेर यानी कि बलूचिस्तान में पाए गए हैं, ठीक है। आगे है कि पूर्वी पुरास्थल पुरास्थल आलमगीर यानी कि मेरठ, उत्तरी पुरास्थल मांडा जम्मू में, ठीक है।
और अगला पॉइंट है कि दक्षिणी पुरा स्थल दैमाबाद यानी कि महाराष्ट्र आकार त्रिभुजाकार है इसका, ठीक है, यानी कि दक्षिणी तीरा सॉरी पूरा स्थल दैमाबाद महाराष्ट्र में इसका जो आकार है वो त्रिभुजाकार है। और इस त्रिभुजा सॉरी त्रिभुजाकार क्षेत्र में क्षेत्रफल जो है वो आपका तेरह लाख वर्ग किलोमीटर है, ठीक है। अब आगे हम लोग पढ़ेंगे हड़प्पा के बारे में, ठीक है। देखिए हड़प्पा के बारे में हम लोग पढ़ेंगे थोड़ा सा, ठीक है, पॉइंट वाइज है कि जो हड़प्पा से प्राप्त दो टीलों में पूर्वी टीले का नगर टीला तथा <clears throat> पश्चिमी टीले को दुर्ग टीला के नाम से संबोधित किया जाता है। यानी कि जो हड़प्पा से प्राप्त दो टीले थे, ठीक है, पूर्वी टीले टीले को नगर टीला तथा जो पश्चिमी टीले था यानी कि टीला था उसको दुर्ग टीला के नाम से संबोधित किया जाता था। दूसरा पॉइंट है कि हड़प्पा के सामान्य आवास क्षेत्र के दक्षिण में एक ऐसा स्थान है, ठीक है, अथवा कब्रिस्तान स्थित है जिसे समाधि आर सैंतीस का नाम दिया गया है, ठीक है। और आगे इसमें अगला पॉइंट है कि हड़प्पा के किले के बाहर कुछ ऐसे भवन हैं जिनकी पहचान कर्मचारियों के आवास, दस्तकारी के मंच और अन्नागार से की गई है, ठीक है। और अगला आपका पॉइंट है हड़प्पा के बारे में कि शंख का बना बैल, स्त्री के गर्भ से निकला हुआ पौधा, पीतल का बना इक्का, ईंटों के वृत्ताकार चबूतरे, गेहूँ तथा जौ के धानों के अवशेष मिलते हैं। सिंधु सभ्यता में अभिलेख युक्ति मुहरें सर्वाधिक हड़प्पा से मिली हैं, ठीक है। I hope आप सभी लोगों को समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा हम डिटेल में डिस्कस नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पर देखिए हम लोग पढ़ेंगे फ्रेंड्स हड़प्पा सॉरी हड़प्पा कालीन स्थलों के महत्वपूर्ण तथ्य, ठीक है। यानी कि जो हड़प्पा कालीन स्थलों के महत्वपूर्ण तथ्य हैं उसके बारे में हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए स्थल है, ठीक है, फिर इसके बाद उत्खनन करता है, उत्खनन वर्ष है, वर्तमान स्थिति है और नदी और तट है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड जो हड़प्पा स्थल है, ठीक है, इसके जो खोज करता है यानी कि उत्खनन करता है वो आपके दयाना दयाराम साहनी है, ठीक है। और इसका जो वर्ष है वो आपका 1921 में हुआ था और वर्तमान में ये आपके मोंटगोमरी जिला यानी कि पंजाब प्रांत पाकिस्तान में रावी नदी के तट पर है, ठीक है। दूसरा है आपका मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो देखिए फ्रेंड्स इसके जो उत्खनन करता है ये आपके रखाल दास बनर्जी, ठीक है, मार्टिमर व्हीलर जो कि 1922 में इसकी खोज किया था, ठीक है। और ये वर्तमान में लरकाना जिला सिंध सिंध प्रांत पाकिस्तान सिंधु नदी के तट पर है। तीसरा आपका पॉइंट है इसमें स्थल चन्हूदड़ो, ठीक है, इसके उत्खननकर्ता आपके एम जी मजुमदार और अर्नेस्ट मौके, ठीक है, उन्नीस सौ इकतीस में खोज किया था इसका। और ये जो वर्तमान में है ये आपके पश्चिम पश्चिम पंजाब यानी कि पाकिस्तान सिंधु नदी के तट पर स्थित है। चौथा आपका स्थल है लोथल, इसके उत्खननकर्ता फ्रेंड्स आपके रंगनाथ राव, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तावन में इन्होंने यानी कि खोज किया था इसका, ठीक है, रंगनाथ राव ने लोथल का, ठीक है। और वर्तमान समय में देखिए ये आपके अहमदाबाद में, ठीक है, अहमदाबाद गुजरात भोगवा नदी के तट पर स्थित है। अगला आपका स्थल है कालीबंगा। इसके उत्खननकर्ता आपके अमलानंद घोष और बीबी लाल, ठीक है, यानी कि अमलानंद घोष जो है उन्नीस सौ तिरपन में इसकी खोज किया था और जो बीबी लाल हैं ये इन्होंने 1960 में इसकी खोज किया था और वर्तमान में श्री गंगानगर यानी कि राजस्थान में घग्गर नदी के तट पर स्थित है। अगला आपका स्थल है बनवाली। देखिए बनवाली की जो उत्खनन करता है ये आपके रविंद्र सिंह विंट हैं, ठीक है, इन्होंने उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में इसकी खोज की थी, ठीक है, और वर्तमान में ये हिसार यानी कि हरियाणा सरस्वती नदी के तट पर स्थित है। अगला आपका स्थल है रंगपुर, जो कि आपके यानी कि जो रंगपुर के उत्खनन करता है ये आपके एम एस वत्स हैं, ठीक है, इन्होंने 1931 ईस्वी में इसकी खोज की थी। वर्तमान में ये गुजरात में मादर नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। अगला है आपका रोपड़। देखिए जो रोपड़ स्थल है इसके जो उत्खनन करता है ये आपके यज्ञ दत्त शर्मा है, इन्होंने उन्नीस सौ पचपन छप्पन में इसकी खोज की थी। वर्तमान में ये पंजाब राज्य में, ठीक है, पंजाब राज्य में सतलुज नदी के तट पर स्थित है। अगला है आपका सुत कांगेडोर, ठीक है, इसके उत्खनन करता आपके आर एल स्टाइन, ठीक है, स्टाइन 1927 ईस्वी में, जो कि वर्तमान में आपके बलूचिस्तान यानी कि पाकिस्तान के दास्क नदी के तट पर स्थित है। अगला आपका स्थल है आपका सुरकोटदा, ठीक है, जो कि देखिए इसके उत्खननकर्ता जो है सुरकोटदा के वो आपके जगपति जोशी हैं, इन्होंने 1964 में इसकी खोज की थी और वर्तमान में यह गुजरात में स्थित है, ठीक है। और अगला आपका स्थल है मांडा। मांडा की देखिए जो खोज है यानी कि उत्खनन करता है वो आपके जगपति जोशी हैं, इन्होंने इसकी खोज उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में किया था, ठीक है, और वर्तमान में ये जम्मू के चिनाब नदी के तट पर स्थित है, ठीक है। और राखी घड़ी इसके देखिए जो उत्खनन करता है सूरजभान है और इसके उत्खनन वर्ष का जो उल्लेख है यहाँ पर दिया नहीं है, ठीक है, और वर्तमान में ये आपके जिंद हरियाणा में है, ठीक है। अगला है आपका आलमगीरपुर, यानी कि जो आलमगीरपुर स्थल है इसके उत्खननकर्ता आपके यज्ञदत्त शर्मा है। इसके उत्खनन वर्ष जो हुआ है यानी कि इसकी जो खोज हुआ है वो उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में हुआ है, ठीक है, और वर्तमान में ये मेरठ उत्तर प्रदेश यानी कि हिंडन नदी के तट पर स्थित है। तो I hope friends आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा कि हड़प्पा कालीन स्थलों के महत्वपूर्ण तथ्य क्या क्या हैं, ठीक है, कौन कौन सा स्थल है, उत्खननकर्ता कौन है, इसके उत्खनन वर्ष क्या है, वर्तमान में स्थिति इसकी कहाँ पर है और किस नदी तट पर ये स्थित है, ठीक है। तो चलिए I hope आप सभी लोगों को समझ में आ गया होगा। अगला अब, अब हम लोग मोहनजोदड़ो के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है।
देखिए मोहनजोदड़ो के बारे में हमें डिस्कस करना है, इसको भी हम लोग पॉइंट वाइज ही करेंगे, ठीक है। इसमें देखिए सबसे पहला पॉइंट है कि सिंधी में जोदड़ो का शब्द सॉरी शाब्दिक अर्थ होता है मृतकों का टीला, यानी कि जो सिंधी में जोदड़ो का अर्थ शाब्दिक अर्थ होता है वो होता है मृतकों का टीला, यानी कि यह सिंध के करनाला जिले में सिंधु नदी पर स्थित है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि मोहनजोदड़ो में विशाल तालाब बनाया गया था जिसे पुरा पुरातत्वविदों ने महान स्नानागार कहा। इस तालाब को बनाने में ईंट और प्लास्टर के ऊपर चारकोल की परत चढ़ाई गई थी जिससे कि पानी का रिसाव रोका जा सके। इसमें भरने के लिए पानी एक कुएं से निकाला जाता था, ठीक है। और धार्मिक अनुष्ठानों के लिए इसका उपयोग विशिष्ट नागरिक यानी कि नागरिक किया करते थे, यानी कि विशिष्ट विशिष्ट अनुष्ठानों के लिए इसका उपयोग किया जाता था, जो कि आपके ये जो तालाब बनाए गए थे मोहनजोदड़ो के समय में, ठीक है। अगला पॉइंट है कि विशाल अन्नागार मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत है, जो कि पैंतालीस पैंतालीस पॉइंट यानी कि forty five point seven one metre लंबा और fifteen point two three metre चौड़ा है, ठीक है। ये आपका सबसे विशाल अन्नागार मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत थी, ठीक है। अगला पॉइंट है आपका कि मोहनजोदड़ो में नगर योजना के अंतर्गत उत्तर दक्षिण एवं पूर्व पश्चिम की ओर जाने वाली समानांतर सड़कों का जाल बिछा था, जिन्होंने नगर को लगभग समान आकार वाले खंडों में विभाजित कर दिया था, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, इसके बारे में एक और पॉइंट था आपका कि कांसे की नृत्यरत नारी की मूर्ति, पुजारी यानी कि योगी की मूर्ति, मुद्रा पर अंकित पशुपति नाथ शिव की मूर्ति, सूती कपड़ा यानी कि सीपी की बनी पटरी, गीली मिट्टी पर कपड़ों के साक्ष्य मिले थे मोहनजोदड़ो से, ठीक है। अगला आपका है हेडिंग धौलावीरा, ठीक है। धौलावीरा के बारे में देखिए थोड़ा सा हम लोग नॉलेज लेंगे कि ये क्या है। तो देखिए ये जो धौलावीरा है फ्रेंड्स, ये आपके कच्छ के इलाके में खादिर, ठीक है, खादिर बेत के किनारे धौलावीरा नगर बसा था, जहां हड़प्पा सभ्यता के कई नगर दो भागों में विभक्त थे, ठीक है। वहीं धौलावीरा नगर को तीन भागों में बांटा गया था। इसके हर हिस्से के चारों ओर पत्थर के ऊंची ऊंची दीवार बनाई गई थी। इसके अंदर यानी कि इसके अंदर जाने के लिए बड़े बड़े प्रवेश द्वार थे। इस नगर में एक खुला मैदान भी था जहां सार्वजनिक कार्यक्रम आयोजित किए जाते थे, ठीक है। आगे है कि यहाँ मिले कुछ अवशेषों में हड़प्पा लिपि के बड़े बड़े अक्षरों को पत्थरों में खुदा पाया गया है। इन अभिलेखों को संभवतः लकड़ी में जड़ा गया था। यह एक अनोखा अवशेष है क्योंकि आमतौर पर हड़प्पा के लेख मुहर जैसी छोटी वस्तुओं पर पाए जाते हैं, ठीक है। तो I hope friends आप सभी लोग धौलावीरा के बारे में समझ गए होंगे। कच्छ के इलाके में, यानी कि कच्छ कहाँ है, ये आपके गुजरात के कच्छ क्षेत्र की बात की जा रही है, ठीक है, वहीं पर है ये।
अगला पॉइंट है आपका लोथल, ठीक है। देखिए लोथल में क्या कहा गया है, लोथल, ठीक है। इसमें ये जो आपका देखिए जो लोथल होता है ये नगर ऐसे स्थान पर बसा था, ठीक है, जो गुजरात के खंभात की खाड़ी में मिलने वाले साबरमती की उपनदी यानी कि भोगवा के किनारे है, जहां कीमती पत्थर जैसे जैसा माल आसानी से मिल जाता था। यहाँ पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का महत्वपूर्ण केंद्र था, ठीक है। लोथल में आपके पत्थरों, शंखों और धातुओं से बनाई गई चीज़ों का महत्वपूर्ण केंद्र था, ओके। और देखिए जो लोथल है इसमें और भी पॉइंट है कि इस नगर में एक भंडार गृह भी था, ठीक है, और इस भंडार गृह से कई मुहरें और मुद्रांकन या मुहरबंदी यानी कि मुहरबंदी जिसे हम लोग गीली मिट्टी पर दबाने से बनी उनकी छाप होती है, ये आपके मिले थे, ठीक है। अगला पॉइंट है कि लोथल का बंदरगाह ऐसा बंदरगाह रहा होगा जहां समुद्र के रास्ते आने वाली नावें रुकती थी, संभवतः यहाँ पर कच्चा माल चढ़ाया उतारा जाता होगा, ठीक है। अगला पॉइंट है कि यहाँ पर एक इमारत मिली जहाँ संभवतः हम मन के बना सॉरी मन के बनाने का काम होता था। पत्थर के टुकड़े अध बने मन के मन के बनाने वाले उपकरण और तैयार मन के भी मिलते हैं, ठीक है। और इसके बाद अब हम लोग कालीबंगा के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। वहाँ पर हमने यानी कि लोथल के बारे में पढ़ा था, ठीक है। ये रहा हमारा कालीबंगा। देखिए इसमें भी कुछ पॉइंट वाइज दिए गए हैं, यानी कि जो कालीबंगा होता है इसमें प्राक सिंधु संस्कृति की सबसे महत्वपूर्ण उपलब्धि जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट है कि से सॉरी सेल खड़ी की मुहरें एवं मिट्टी की छोटी मुहरें यानी कि सीलें महत्वपूर्ण अभिलिखित वस्तुएं थी जिनके वर्ण हड़प्पा कालीन लिपि के समान है, ठीक है। अगला पॉइंट है कि महत्वपूर्ण अवशेष हल के निशान, जुते हुए हल के साक्ष्य, अलंकृत ईंटों का प्रयोग, युगल तथा प्रतीकात्मक समाधियां, सॉरी ठीक है, प्रतीकात्मक समाधियां, काली चूड़ियां, हवन कुंड या अग्निकुंड इत्यादि, ये सब आपके कालीबंगा से ही प्राप्त हुए हैं, ठीक है। अगला पॉइंट है इसमें आपका घरों के निर्माण में कच्ची ईंटों का प्रयोग होता था, यानी कि लोथल में ही घरों के निर्माण में कच्ची ईंटों का प्रयोग होता था, ठीक है। और कालीबंगा और लोथल जैसे नगरों में अग्निकुंड के साक्ष्य मिले, यानी कि कालीबंगा और लोथल इन दोनों में ही अग्निकुंड के साक्ष्य मिले हैं, ठीक है। तो आइए फ्रेंड्स इसमें देखिए पार्ट वन में यानी कि जो हमारा चैप्टर था, ठीक है, सेकेंड पार्ट, वन मिनट, देखिए जो आपका अध्याय टू टू था मानव विकास सॉरी मानव का विकास प्रारंभिक समाज से नगर तक, हमने आपको देखिए पहले ही बताया है कि पार्ट वन पार्ट टू में बताएंगे। तो पार्ट वन में इतने हमने आपको थ्योरी बताया है, पार्ट टू में थोड़ा सा थ्योरी और बचा है और इससे जो भी आपके previous year question paper CTET में पूछे गए हैं, ठीक है, इसके बारे में हम पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए जो लोग अभी तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए हैं कर लीजिए। चैनल है हमारा Learn with Alpana और कंटिन्यू ऐसे ही आप सभी लोगों को अब डेली के डेली यानी कि क्लास एनसीईआरटी बेस पर कराए जाएंगे। ओके, तो आप सभी लोग फ्रेंड्स चैनल से जुड़े रहिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली कोई भी वीडियो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आप सभी लोगों के पास पहुंच सके। ओके, तो चलिए मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।